जो भी हमारे पीजी में लड़के रह रहे थे, मैं सोच रहा था यार पूरे वो जो पीजी वाले लोग थे उनके डाउट वाउट बताता रहता था मैथ्स में, कुछ भी वो बता देता तुरंत, नए तरीके से बताना, ये बताना, वो मुझे अच्छा लगता था। उसी चक्कर में अपने लपेटे गए। हाँ चलो थोड़ी सी बातें मैं आपको ये बताता हूँ, ये ये प्रिपरेशन टाइम की, ठीक है, प्रिपरेशन टाइम की जो आपके मन में बेचैनी है ना, ऐसी मन में बेचैनी हमारे भी रहती थी, ठीक है। हाँ जब ड्रॉप किया था जिस साल, तो उस साल क्या है, पेपर जब नज़दीक आने लगता है तो इंसान कोशिश करता है कि उसकी मदद कोई दूसरा कर दे। ये एक बहुत नॉर्मल सा ह्यूमन नेचर है। तो मैं भी मदद करता था लोगों की, कुछ मैथ्स में किसी को डिफिकल्ट आया, डिफिकल्टी आई तो दो चार सवाल बता दिए, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। Same thing I was expecting from जो भी हमारे पीजी में लड़के रह रहे थे। मैं सोच रहा था यार लास्ट के मोमेंट पे, जैसे कि हमें ये बात पता चल गई थी कि ऐसे बहुत सारे चैप्टर्स हैं जिनको रटने से नंबर आ जाते हैं, तो लास्ट मोमेंट पे इस एरिया में इस टाइम पे आकर मैं वो Chemistry वाले वो चैप्टर मुझे मिल गए, जैसे पॉलीमर्स, बायोमोलिक्यूल्स और कुछ चीज़ें और थी छोटी मोटी रटने की। तो मैं चाह रहा था कि मुझे कोई बिठाकर ये समझा दे जैसे मैं किसी दूसरे को कोई सवाल समझाता हूं। पहली चीज तो वो टॉपिक ही मैंने गलत सेलेक्ट किया जो समझाया जा सकता है। पॉलीमर और ये मेरे ख्याल से रटने वाली ज़्यादा है, बाकी मैं कमेंट नहीं करूंगा Chemistry पर, समझे। तो मैं क्या है, पूरे वो जो पीजी वाले लोग थे उनके डाउट वाउट बताता रहता था मैथ्स में, कुछ भी वो बता देता तुरंत, नए तरीके से बताना, ये बताना, वो मुझे अच्छा लगता था। उसी चक्कर में अपने लपेटे गए। अब मैं गया कॉपी लेके, मैं दर दर भटक रहा हूं भैया। दो मुझे अच्छे तरीके से याद है, दो फ्लोर थे, मतलब ग्राउंड फ्लोर पे तो अंकल आंटी रहते थे जो मालिक थे, फर्स्ट और सेकंड फ्लोर पे भाई साहब मैं कॉपी लेके घूम रहा हूं, मैं को कोई पढ़ा दो। और सब लोग इतने मतलब हरामी टाइप के बहाने मारने में, बोले यार अभी पढ़ेगा क्या? मैं कहा हाँ। बोले अभी तो नहीं पढ़ाऊंगा, एक काम करना सुबह चार बजे मैं सोने लगूंगा तब आ जाना पढ़ने। मैं तेरा दिमाग खराब है, चार बजे थोड़ी ना कोई Chemistry समझता है, इतना भी अपने अच्छे नहीं है। बोले दूसरे के पास गया, वो भी यही बोले यार मैं सोच रहा हूं अपने दोनों मिलकर फिजिक्स पढ़ लेते हैं। अरे मैंने कहा ये छोड़, वो मैं पढ़ लूंगा, वो तुझे पढ़ा दूंगा बाद में, पहले गणित की बता, ओ सॉरी इसकी Chemistry की बता। तो उस बेचैनी भरे दिनों में मुझे कोई ऐसा मिला ही नहीं जो बिठा के Chemistry समझा दे। लास्ट में मुझे ये समझ में आया, लास्ट में मुझे ये समझ में आया कि कोई दूसरा आपकी मदद नहीं करता है। आप किसी और की कर दो तो अच्छी बात है, बट कोई दूसरा आपकी मदद नहीं करता है जब आप नीड में होंगे। हाँ, आप लाख सर्च कर लीजिए, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, कोई ऐसा मिल जाए जो हमें सब कुछ करवा दे, नहीं मिलेगा कोई। लास्ट में जो एक ही इंसान धरती पर भेजा है भगवान ने आपकी मदद के लिए, आप खुद, खुद की मदद खुद ही करनी पड़ती है। तो भैया कुछ नहीं, ईगो हर्ट होगी। ईगो हर्ट किस बात से हुई कि हम, मेरे से कोई पूछता तो मैं तो बता देता हूं, बट मैं किसी से पूछ रहा हूँ तो कोई बता ही नहीं रहा है। तो मैं कहा ठीक है भैया खुद ही पढ़ लेंगे। पढ़ लिए वो दोनों चैप्टर। इनफैक्ट Chemistry का कोई लेना देना आता पता ज़्यादा आती नहीं थी Chemistry, पढ़ा वो दोनों चैप्टर जिस तरीके से हमारे टीचर्स ने हमें गाइड किया कि ऐसे ऐसे ये स्ट्रक्चर्स याद करनी है, ये चीज़ें आपको पढ़नी है, पढ़ डाले और काफ़ी हद तक रट भी डाले। बट मुद्दा ये था <laughs> कि वो Chemistry के बस वो दो तीन चैप्टर ही तैयार कर पाया। अगर यही मेरे में एटीट्यूड और यही थोड़ी सी पॉजिटिव एनर्जी पहले आ जाती और यही मेरी ईगो थोड़ी सी पहले हर्ट हो जाती उन्हीं प्रिपरेशन डेज में, तो और अच्छी रैंक आ जाती ऑब्वियसली। ठीक है, मलाल हमेशा रहेगा बट कोई बात नहीं। ठीक है जी, चलिए thank you so much. The moral of the story बता देता हूं, खुद की मदद खुद करें, ज्यादा किसी के ग्रुप स्टडी किसी पे डिपेंडेंट ना रहें कि वो आएगा वो पढ़ा जाएगा, नहीं जी, खुद पढ़िए। हाँ, हम लोग आपकी हेल्प के लिए हैं, इसके बाद की जर्नी आपकी खुद की है, हमेशा ध्यान रखिएगा।